हेलो एंड वल्कम इन नेक्स्ट नाई नियूज मैं हूँ आप सभी की होस्ट नैंसी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज स्टार लाइफ में जानते हैं आप कि हम जब भी प्रोग्राम लेकर आते हैं तब हम यहाँ पर बताते हैं कि भाई किस तरहां से सितारे अपनी जिंदगी को ची रहे हैं भाई किस तरहां से बीटा उन में क्या कुछ सितारों के साथ हो रहा है और किस तरहां से सितारे क्या मौज मस्ती कर रहे हैं आपको बता दे कि आज के इस प्रोग्राम में आप देखेंगे किस तरहां से जानवी कपूर ने पहली बार अपनी डेटिंग को लेकर तमाम खुलासे करे हैं यकीनन आप ये चीज जानते होंगे कि जानवी कपूर इशान खटर को डेट कर रही है अगर आप ऐसा सोच रहे हैं जनाप तो आप गलत हैं जी हाँ आपको बता दे कि जानवी ने इंटरव्यू में इस बात का साफ ख्लेर आउट खुलासा किया है कि वो इशान खटर को डेट नहीं कर रही है जबकि वो किसी और को डेट कर रही है अब वो कौन है भई छुपे हुए डेटिंग बॉय यह आपको पता चलेगा इस प्रोक्राम में जहां पर उसके बाद आप देखेंगे कि बॉलिवूड के ये सितारे किस तरहा की जिन्दिकी को जी रहे हैं आप देखें हमारा ये खास प्रोक्राम जहां पर आपको बॉलिवूड की लाइफ के बारे में पता चलेगा तो न धड़क से बॉलिवूड में डेब्यू करने वाली एक्रस जानवी कपूर का ना पिश्वे काफी वक्त से इशान खटर के साथ जोड़ा जा रहा है तो वहीं कहा तो ये भी जाता है कि जानवी इशान खटर नहीं बन की अपने बच्पन की दोस्त अक्षत राजन को डेट कर रही हैं तो वहीं हागी में जानवी ने इस पर एक बड़ा खुलासा किया जिहां दरसल खबरों की मानिक तो जानवी से हागी में इंटर्व्यू में पहले इशान खटर की बारे में पूछा गया तो उनकोंने साफ मना कर गया और कहा कि वो इशान को डेट नहीं कर रही है लेकिन अपनी सफाई डेते हुए जानवी ने कहा अफ़ा तो ये भी है कि मैं अपने बच्पन के दोस्त अक्षत राजन को देट कर रही हूँ सच कहूं तो उससे मेरे साथ बहार जाने में अब डर लखने लगा है उससे ऐसा लगता है कि लोग अगर दोनों को साथ देख लेंगे या दो रुख क्यांदे की निगाहों में आ जाएंगे तो दोनों के रिलेशनशिप की अफ़वाई पहनने लगे ये जब वो मेरे पापा के वर्टे पर आया था और उसने मीडिया को वहाँ पर देखा तो वो छिपने लगा था यही नहीं वो वहाँ जारा दे तर नहीं रुख पाया और वहाँ से चला गया वेल जान्वी कपूर के सुबायान से सोचल मीडिया पर फैस यही कहते हुए दिखाई दिये हैं कि जान्वी ये शान नहीं बलती अपने बश्पन के दोस्त को डेट कर रही है हाला कि जानमी ने इस बात की सपाई तो दी अब इसको कितने सचाए है यह तो खुछ जानमी का पूती जानती होंगी हाली में शादी के बंधन में बंधी बॉलिवोड की सबसे खुबसूरत जोड़ी बॉलिवोड और हॉलिवोड का मिक्षर यानी की प्रियांका और दिख जी हाँ हाली में प्र्यांका निक के कुछ तस्वीरे हनीमून से सामने आ रहे हैं जहां पर प्र्यांका निक बेहती सादा रोमांटिक होते भी देखे जा रहे हैं आप यहां पर तस्वीरों में देख सकते हैं जिस तरहां से निक और प्रियांका यहाँ पर काफी रोमांचिक होते हैं कहीं न कहीं जो तस्वीरे हनीमून से सामने आ रही है उनमें निक और प्रियांका के प्यार को साफ तोर पर देखाच वारा है यह कहना भी गलत नहीं होगा कि बॉलिवुट में यह जोड़ी यूनीक जरूर है मगर अगर इनके कोडिनेशन और अंडिस्टांडिंग की बात की जाए तो यह जोड़ी काफी खत्तक खुबसूरत है और काफी मेच्योर भी बॉलिवुट के बेबो कहलाए जाने वाली खरीना कपूर खान जो अक्सर ही खबरों का कारण बनी रहती है हाली में देखा जा रहा है कि नए साल के मौके पर करीना ने दोस्तो सर और पती सेव संचम के नए साल का जश्न मनाया हाली में पाजी के कुछ तस्वीरे सामने आ रही है जो आपकी स्क्रीन पर चल रही है जहाँ पर आप करीना के चहरे से उनके भुडापे को देख सकते हैं यकीना नी काफी हैरान कर देने वाली ये तस्वीरे रही जहाँ पर करीना यू तो मेकप में काफी खुबसूरत यानि कि 38 की उपर में ही करीना के चेहरे पर भुड़ा पसाव चलकने लगा आपको बता देए कि देखा जो आ रहा है कि जब से ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर साबने आ रही है तब से ही करीना को काफी ट्रॉल भी किया गया यहां पर फैंस करीना को देखके ये भी कहते दि खावा है बॉलिवच की देथी गल यानि कि प्रयांका चोप्रा जो अक्सर ही खबरों का कारण बनी रहती है हाली में प्रयांका इन दिनों स्विजलेट में छुटियों को मनाती दिखी जहां पर प्रयांका की कुछ तस्वीरे सामने आ रही है और आप देख सकते हैं कि यह पर निक प्रयांका को डाटते हुए देखे जा रहे हैं तो वहीं दूसरी और यहां पर प्रयांका काफी जारे हुए एक्स्प्रेशन भी बनाती दिखी कहीं न कहीं आपको बता देए कि निक और प्रयांका इन दिनों हानीबोन को सलिब्रेट करने के लिए स्विजलेंड क हसीन वादियों में ऩहां पर बरेफीली वादियों के वी इच निक और प्रयांका का प्यार निक तक प्यार में देखा गया i कि जेठानी और देवरानी के बीच का ये चुन खास बॉंडिंग है ये बेहत ही खुबसूरत अंदास बे तस्वीरों में बया होगी है बॉलिवट के रियती गर्ल यानि की प्र्यांका चुप्रा जो इन दिनों अपने सुसुरालवालों के साथ स्विजलेंड में सुट्यों यहां पर देखा जा रहा है कि यहां पर प्र्यांका अपनी जेठानी सोफी को पसीह ओगया आप यहां पर तस्वीरों में धेक्सक्ते हैं जो स्विजलेंड सामने आने आ रहे हैं। यहां पर प्रियांका जो है ससुराल वालों की अब फेवरेट हो चुकी है जी हाँ आपको बता दे कि निकोल प्रियांका स्विसलेंट ने हनीमून को सलिप्रेट कर रहे हैं जहाँ पर देखा ज़ारा है कि यह दोनों अकेले नहीं बलकि यहाँ पर जेठानी और जेट जी भी है यानि क कि जो जननस और सोफी को भी यहां पर देखा गया कई न कहीं देखा गया है कि जब से श्वाती मुई है तब से ही फ्रियांका काव विदेश में हैं जी हाँ पहले ससुराल वालों के साथ मस्ती उसके बाद पती रेप के साथ के हानी मून पर मस्ती कर तीप व्यांका को बॉलिवज आक्टर अबिताब अच्चन जो अक्सर ही खबरों का कारण बने रहते हैं हाली में देखा गया है कि अमिताब अपने बच्चों से काफी जादा प्यार करते हैं आपको बता दे कि हाली में अमिताब की बेती श्वेता नंदा बच्चन की कुछ तस्वीरे सामने आ से अक्सर ही बच्चती आई हैं कई न कई जो इस तरहां से अभी शेग बॉलिवड का एक चहरा है तो वहीं श्वेता को देखा गया कि वह एक विबिस्नस वुमेन कहला ही चाहती हैं ऐसे में आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि यकीनन अगर श्वेता बॉलिवड में नहीं बलकि अपनी बेटी के कारण सुर्खियों में चाही हुई है जी हां कहा जा रहा है कि रवीना टंडन की बेटी को बॉक्सिंग करते देखा गया जहां पर अपनी बेटी को बॉक्सिंग करता देख रवीना टंडन का एक वीडियो सामने आ रहा है जहां पर वह अपनी बेटी को इस तरहा की ट्रेनिंग लेता दे एक भावुक हो गई ज़िए आपको बता दे यहाँ पर रवीना टंदन जो है वो यह लिखती हुई भी दिखाए दे रही है कि मेरी बेटी मेरी कॉम से कम नहीं है रवीना टंदन नहीं कहा कि कोई भी मेरी बेटी के साथ उलच नह ही है ये कहना भी गलत नहीं होगा कि मेरी कौंग को आने वाले टाइम में वो जरूर टक कर देंगी सो वेल फ्रेंज आपने देखा स्टार लाइफ जहां पर यकीनन सितारों की जिंदगी से आप यहां पर रूबरू हो गए दरसल आपने देखा कि जानवी कपूर खुद इन बातों का खुलासा कर रही है जी हां जानवी कपूर भाई क्लियर कह चुकी है कि अगर आपको लगता है कि मैं इशान को डेट कर रही हूँ तो आप कलत सोच रहे हैं जानवी यहाँ पर इशान को तो डेट नहीं कर रही हैं उन्होंने बताया है कि भई वो डेट कर रही है अपने फुराने बॉइफरेंट को कही न कही उनका नाम पहले भी अक्षुत के साथ जुड़ता दिखाई दिया था और ऐसे में एक बार फिर से पुरानी चीजों का हिंट देना कही न कहीं तमाम चीजों का खुलासा करता भी देखा गया वहीं यहाँ पर आपने देखा कि बाकी सितारे किस तरहां से एश और मौच कर रहे हैं किस तरहां से सितारे फुल टू न्यू यर सलिबरेट कर रहे हैं और किस तरहां से कुछ सितारे यहाँ पर हालिमून को सलिबरेट करते देखे फुलालाच के इस प्रोक्राम में बस इतना ही पर आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना पूलें